नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. मोकामा और गोपालगंज में चुनावी प्रचार जो है वो पूरे सबाब पर है और आज मोकामा जा रहे हैं Chirag Paswan. Chirag Paswan मोकामा जाएंगे और एक तरह से कह सकते हैं दलित वोट बैंक को बीजेपी के खेमे में शिफ्ट करवाने की पूरी कोशिश और जी जान कोशिश जो है Chirag Paswan करेंगे। बीजेपी Chirag Paswan को भी अब ये प्रूफ करना है कि वो हाँ, उनके पास जो वोट बैंक है वो है दलितों का। बहरहाल तेजस्वी ने भी दलित वोट बैंक के कार्ड के तौर पर मोकामा में उतार दिया है Chirag Paswan के जीजा जी को, यानी कि Sadhu Paswan को। चुनावी कैंपेन के डे वन से ही तेजस्वी यादव ने चिराग के जीजा जी पर दाव खेला है और लगातार कैंप कर रहे हैं Sadhu Paswan मोकामा में। आज एक तरफ चुनावी एक तरह से कह सकते हैं कि रोड शो करेंगे Chirag Paswan मोकामा में, तो दूसरी तरफ मोकामा में ही चिराग के जीजा जी नुक्कड़ सभा करते हुए नजर आएंगे। सुबह से शाम तक वो टोले जाएंगे, मोहल्ले जाएंगे, गांव जाएंगे। तो कुल मिला कहें कि मोकामा में अब पासवान वोट हो या को लेकर अब एक तरह से क्या Chirag Paswan शिफ्ट कर पाएंगे बीजेपी के खेमे में, ये तो चुनावी नतीजे ही बताएंगे। लेकिन क्या Sadhu Paswan ये करिश्मा तेजस्वी यादव के लिए यानी कि आरजेडी के लिए कर पाएंगे कि पासवान वोट जो है मोकामा का वो आरजेडी के लिए शिफ्ट करवा पाए? कौन क्या करवा पाता है, किस में कितना है दम, ये तो 6 नवंबर को पता चलेगा। लेकिन मोकामा में आज जीजा साला जो हैं वो आमने सामने हैं। एक तरफ Chirag Paswan होंगे, चुनावी रोड शो करेंगे, लोगों को ये कहेंगे कि आप जो हैं वो बीजेपी के उम्मीदवार Sonam Devi को वोट कीजिए, तो दूसरी तरफ मोहल्ले और टेले घूमकर उनके जीजा जी Sadhu Paswan जो है वो कहेंगे कि तेजस्वी यादव और लालू यादव के नाम पर वोट दीजिए, तेजस्वी ही bihar के भविष्य हैं, उनके नाम पर वोट दीजिए। तो जीजा साला आज मोकामा में आमने सामने हैं, किसमें कितना है दम ये तो 6 नवंबर को पता चलेंगे जब नतीजे आएंगे। कौन किस पे कितना भारी पड़ता है, है ये तो 6 नवंबर को ही पता चलेगा। लेकिन जिस तरीके से तेजस्वी की स्ट्रैटेजी शुरू से ही रही है कि Sadhu Paswan को उन्होंने मोकामा भेज दिया और ये कहते हुए भेज दिया कि ट्रांसफ़र करवाना है आपको, जो है वो दलितों के मोहल्ले जाना है, टोले जाना है और किसी भी हाल में आरजेडी के के, के पक्ष में ये वोट बैंक को ट्रांसफ़र करवाना है। इस बीच बीजेपी जैसे ही मुकेश सहनी ने ऐलान किया कि उनका समर्थन जो है वो महागठबंधन के उम्मीदवार को है, उसके बाद बीजेपी हरकत में आई और हर हाल में Chirag Paswan को मना लिया मोकामा में प्रचार करने के लिए। कल जब patna एयरपोर्ट पर Chirag Paswan पहुंचे तो उन्होंने साफ किया कि अमित शाह से मीटिंग के बाद उन्होंने ये फैसला लिया है कि वो मोकामा और गोपालगंज प्रचार करने के लिए जाएंगे। बहरहाल हो जो भी, मोकामा में आज एक तरफ Sadhu Paswan आरजेडी की तरफ से टोले और मोहल्ले में घूमते हुए नजर आएंगे, तेजस्वी यादव के लिए वोट मांगते हुए देखेंगे, तो दूसरी तरफ Chirag Paswan का रोड शो होगा जहां पर Chirag Paswan बीजेपी के उम्मीदवार के लिए वोट मांगेंगे। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।